Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, हम लोगों ने राजस्थान की रीति रिवाजों के बारे में पढ़ लिया, जिसमें हमने सोलह संस्कार के बारे में पढ़ा, जन्म के समय कौन से रीति रिवाज जो है किए जाते हैं ये हमने देखा। तो यही चीज़ जो है वो आपके एग्जाम में पूछी जाएगी, तो आप फटाफट से आंसर जो है वो लगा पाएंगे यदि आपने अच्छे तरीके से वो चीज़ें याद रखी। तो चलिए, उसके बाद है राजस्थान की प्रथाएं। तो प्रथाएं जो कि पहले से ही चली आ रही हैं, कुछ प्रथाओं को समाप्त भी किया गया है और कुछ तो अभी भी चल रही हैं। ठीक है, तो तो सती प्रथा यानी कि पति की मृत्यु होने पर पत्नी द्वारा उसके शव के साथ चिता में जलकर मृत्यु को प्राप्त हो जाना। तो ये एक ऐसी प्रथा थी, ये समझिए ये एक बुरी प्रथा थी, क्योंकि पति की मृत्यु होने पर कुछ जो स्त्रियां थी वह तो खुद भी यह सोचती थी कि हमारे पति की मृत्यु होने पर हमारा जीवन जो है अवशेष नहीं है, तो हमें भी उनके साथ ही जल जाना चाहिए। लेकिन दूसरी तरफ जो है क्या होता था कि परिवार वाले या गांव वाले जो है वो इस तरीके से सिचुएशन जो है वो करते थे कि जो पत्नी है उसको खुद या फिर उसे जबरन जो है उसके पति के शव के साथ ही चिता में जला दिया जाता था। ठीक है, तो दोनों तरीके से ही ये गलत था, क्योंकि सभी जो जीवन है सभी का बहुत ज़्यादा मूल्यवान है और ये प्रथा जो है वह किसने बनाई है, मनुष्य ने ही बनाई है। तो देखिए, इसके लिए जो है कई महापुरुषों ने जो है इस पर कार्य किए थे, इस प्रथा को खत्म करवाने के लिए। तो यहाँ 1822 ईस्वी में बूंदी में सती प्रथा को गैर कानूनी घोषित किया गया था। तो राजस्थान के संदर्भ में पूछा जाएगा आपसे कि बूंदी में सती प्रथा को गैर कानूनी कब घोषित किया गया था, तो 1822 ईस्वी में किया गया था। और सबसे पहले जो प्रयास जो है वो किसका रहा, तो यहाँ राजा राम मोहन राय के प्रयत्नों से विलियम बेंटिंक द्वारा अठारह सौ उनतीस में इस पर रोक लगाई गई थी। ठीक है, विलियम बेंटिंक द्वारा रोक लगाई गई थी अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। किसके प्रयासों से? राजा राम मोहन राय के प्रयासों से। मोहम्मद तुगलक पहला शासक था जिसने इसे रोकने का आदेश दिया था। तो दिल्ली सल्तनत काल में तुगलक वंश का जो शासक था मोहम्मद तुगलक, तो ये प्रथम शासक रहा जिसने सती प्रथा पर रोक लगाने का आदेश दिया था। ठीक है, तो ध्यान रखना है कि सती प्रथा क्या है कि पति की मृत्यु होने पर पत्नी द्वारा उसके शव के साथ ही चिता में जल जाना। और 1822 में बूंदी में गैरकानूनी घोषित किया सती प्रथा को। राजा राम मोहन राय के प्रयास से अठारह सौ उनतीस में विलियम बेंटिंक ने इस पर रोक लगाई थी।
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो प्रथा है वह है अनुमरण, यानी कि महासती। पति की मृत्यु कहीं और होने पर उसके किसी चिन्ह के साथ जो है चिता में जलना, ठीक है। सती प्रथा में तो पति के शव के साथ ही जलना है, और अनुमरण में क्या है, यानी कि पति की मृत्यु तो कहीं और पर हुई है और उसका कोई भी चिन्ह है, प्रतीक जो है उसके साथ जो है चिता में वह स्त्री जो है यहाँ पर जल जाती है, ठीक है, और मृत्यु को प्राप्त हो जाती है। तो ऐसी जो कुप्रथाएँ हैं वो हमारे समाज में चली आ रही थी। नाता प्रथा, पत्नी द्वारा अपने पति को छोड़कर किसी अन्य पुरुष के साथ रहने लग जाना। तो ये जो प्रथा है यह भी बहुत बुरी प्रथा जो है कि पत्नी जो है वह अपने पति को छोड़कर किसी दूसरे पुरुष के साथ रहने लग जाती है। नेक्स्ट देखिए, डाकन प्रथा। डाकन प्रथा यानी कि यहाँ क्या होता है कि किसी महिला जो है उसको डाकन होने का आरोप लगाया जाता है और फिर उसे पूरे गाँव वालों के सामने जो है पत्थर, ईंट वगैरह जो है उसको मारा जाता है उससे, ताकि उसका जो है वह मृत्यु को प्राप्त हो जाए। और ऐसा इसलिए भी किया जाता है क्योंकि ऐसा अंधविश्वास माना जाता है कि मान लीजिए उस गाँव में जो है वो बारिश नहीं हो रही है तो लोगों का ये मानना है कि ये जो स्त्री है ये एक डाकन है और इसकी वजह से ही हमारे गाँव का ये हाल हुआ है। तो ऐसे जो आरोप हैं उस पर लगाए जाते हैं। किसी महिला पर डाकन होने का आरोप लगाकर उन्हें मार डालने की कुप्रथा, तो ऐसी जो कुप्रथा है वो राजस्थान में चली आ रही थी, लेकिन सबसे पहले अप्रैल अठारह सौ तिरपन में मेवाड़ के महाराणा स्वरूप सिंह के समय में जे सी ब्रुक ने खेरवाड़ा उदयपुर में इस प्रथा को गैर कानूनी घोषित किया गया कि ये तो एक तरीके का अंधविश्वास है, इसमें कोई भी इस तरीके का लॉजिक नहीं है कि किसी भी महिला जो है उसका असर जो है वो इतना बुरा होता है कि उसे जो है डाकन जो है वह घोषित कर दिया जाता है, उसे जो है पत्थर ईंट जो है उसके प्रहारों से उसे मारा जाता है या फिर इतना भी कर दिया जाता है कि उसे गाँव से जो है बाहर निकाल दिया जाता है। ऐसे लोग जो है वो अंधविश्वास जो है वो लेकर बैठे थे। लेकिन अठारह सौ तिरपन में मेवाड़ के महाराणा स्वरूप सिंह के समय में ही इस प्रथा को गैर कानूनी घोषित करवा दिया गया था। तो नाम आप ध्यान में रखें, जेसी ब्रुक के द्वारा। नेक्स्ट जो प्रथा है वह है डावरिया प्रथा। राजाओं और जागीरदारों द्वारा अपनी पुत्री की शादी में कुछ कुंवारी कन्याएँ दी जाती थी, ठीक है, जिन्हें डावरिया कहा जाता था। तो देखिए कैसी प्रथा है ये कि राजाओं और जागीरदार जो हैं उनके द्वारा अपनी पुत्री की शादी में कुछ कुंवारी कन्याएँ देना, तो ये प्रथा कहलाती है डावरिया प्रथा।
नेक्स्ट देखिए, कन्या वध। कन्या के जन्म लेते ही उसे अफीम देकर या गला दबाकर मार दिया जाता था। तो कुछ लोगों का ये मानना होता था कि कन्या जो है अब पैदा हो गई है तो हमें जो है उसका जो बोझ है वह जीवन भर वह हमें झेलना होगा, ठीक है, बोझ जो है वह हमें लेकर चलना होगा, हमें उसकी जो है आगे चल के शादी ब्याह करना होगा जिसमें बहुत अधिक खर्च आएगा, तो क्यों ना उसे बचपन में ही जैसे ही जन्म वह लेती है तभी उसे मार दिया जाए। तो ऐसी जो अंधविश्वास है वह पहले से चला आ रहा था और अभी भी कुछ जगह ऐसी हैं जहाँ पर ऐसा काम होता है। तो कन्या जैसे ही जन्म लेती है तो उसे क्या करते हैं, अफीम दे देते हैं या फिर गला दबाकर उसे मार देते हैं। तो इतनी छोटी जो बच्ची होती है तो वह कैसे झेल पाएगी ऐसी चीजों को, सोचिए उसका गला जो है दबा दिया जाता है, वो कितनी नाजुक उस समय होती है, तो वह मर जाती है। तो सबसे पहले कोटा राज्य ने 1833 ईस्वी में और बूंदी राज्य ने 1834 ईस्वी में इसे गैर कानूनी घोषित किया गया, ठीक है। नेक्स्ट जो प्रथा है उसे देखिए, समाधि प्रथा, जल समाधि या भू समाधि। तो कुछ लोग जो होते हैं वो समाधि पर बैठ जाते हैं, यानी अपने ही जीवन को समाप्त करने के लिए वो लंबे समय तक वहाँ भूखे प्यासे बैठते हैं और कहते हैं कि हम जो है वो समाधि लेंगे, ये जीवन जो है वो अब यहीं पर समाप्त उनका हो चुका है। तो कुछ लोग जो हैं वो क्या करते हैं, जल समाधि लेते हैं, यानी कि जल में बैठ कर जो है वह अपने जीवन को समाप्त करते हैं, और कुछ जो हैं वह भू समाधि लेते हैं। तो सर्वप्रथम जयपुर के पीए लुडलो के प्रयास से सन 1844 में जयपुर राज्य ने समाधि प्रथा को गैर कानूनी घोषित किया। क्योंकि देखिए एक शब्द आता है सुसाइड करना, तो जब सुसाइड शब्द आता है तो उसे तो लोग देखकर ही कहते हैं कि ये तो कितना गलत काम है। तो ये भी एक तरीके का क्या है, खुद के जीवन को ही समाप्त करना, तो ये भी एक गैर कानूनी है। तो इसे गैर कानूनी घोषित किया सबसे पहले जयपुर के पीए यानी पॉलिटिकल एजेंट लुडलो ने। तो उनके प्रयासों से जयपुर राज्य ने 1844 ईस्वी में जो समाधि प्रथा थी उसको गैर कानूनी घोषित किया और 1861 में भी इसके लिए एक कानून बनाया गया कि ऐसा जो है व्यक्ति ना करे। त्याग प्रथा, राजपूतों में विवाह के अवसर पर भाट, चारण, डोली आदि को दान दक्षिणा दी जाती थी, जिसे क्या कहा जाता था? त्याग कहा जाता था। पहले ये स्वेच्छा से था और बाद में ये प्रथा बन गई। अब देखिए, राजपूतों में ऐसा जो है प्रथा चली आ रही थी कि विवाह के अवसर पर जो है भाट, चारण, डोली आदि को क्या दिया जाएगा? दान दिया जाएगा, दक्षिणा दी जाएगी। तब तो जो व्यक्ति था वो अपनी इच्छा से करता था, जिसके पास जितना होता था वह उसी के अकॉर्डिंग जो है वह दान करता था। लेकिन धीरे धीरे जो है ये प्रथा जो है वो कुप्रथा में बदल गई। कैसे? कि जो इंसान पहले स्वेच्छा से देता था, अब उसे ये जबरन दिया जाने लगा। तो इस प्रथा को बंद कराने के लिए सबसे पहले 1841 में जोधपुर राज्य ने इसे रोकने का प्रयास किया। तो ये आप ध्यान में रखें। पूछा जाएगा कि इस प्रथा को, त्याग प्रथा को रोकने का प्रयास जो है किस राज्य ने सबसे पहले किया? तो जोधपुर राज्य ने किया। तो यहाँ पर देखिए जोधपुर राज्य का क्या मतलब है? जैसे कि आप यूपी, एमपी ये राज्य में आते हैं, यहाँ पर जो रियासतें थी उस वक्त, तो उनको जोधपुर रियासत या जोधपुर राज्य ऐसे बोला जाता था, ठीक है। तो यहाँ जोधपुर क्या है? राज्य है, जिसमें 1841 में इसे रोकने का प्रयास किया गया। वॉल्टर कृत राजपूत हितकारिणी सभा ने भी इसे रोकने का प्रयास किया। यहाँ पर ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, 1841 में जोधपुर राज्य ने त्याग प्रथा को रोकने का प्रयास किया था। फिर देखिए, फिर इसके बाद है जो प्रथा बाल विवाह, यानी कि छोटी बच्ची है या बच्चा है तो उसका विवाह जो है जल्दी कर देना, छोटी आयु में विवाह करना। तो यहाँ पर दोनों लड़का या लड़की जो है, जो कि नाबालिग है, उन्हें यही नहीं पता है, कईयों को तो यही नहीं पता होता है कि उनकी जो है विवाह हो चुका था बचपन में, या छोटे बच्चों को ये नहीं पता लग रहा है कि हमारी शादी हो रही है, ठीक है, उन्हें तो वो खेल लगता है। तो ये क्यों करते हैं, इसके भी कई कारण होते हैं। कई लोग ये सोचते हैं कि यदि हम बचपन में ही इनकी शादी कर देंगे तो जो है हमारा जो विवाह का खर्चा जो बड़े होकर आएगा वो बच जाएगा। कई लोग ऐसा सोचते हैं कि हमारा जो लड़का है वो गलत राह पर या हमारी जो लड़की है वह गलत राह पर ना निकल जाए, इस वजह से भी वो लोग क्या करते हैं, बाल विवाह कर देते हैं। तो दोनों ही तरीके से ये गलत है, क्योंकि जिनका विवाह किया जा रहा है उन्हें इस चीज़ का पता ही नहीं है। तो छोटी आयु में विवाह बाल विवाह कहलाता है। और शारदा एक्ट अजमेर के श्री हरविलास शारदा के प्रयासों से उन्नीस सौ उनतीस में बाल विवाह निरोधक अधिनियम प्रस्तावित किया गया। अब ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में कई बार पूछा भी जा चुका है कि बाल विवाह निरोधक अधिनियम कब प्रस्ताव हुआ, तो यह अठारह सौ उनतीस ईस्वी में हुआ। और किसके प्रयासों से, तो श्री हरविलास शारदा के प्रयासों से हुआ, ठीक है। या शारदा एक्ट क्या है, ऐसे भी पूछा जा सकता है। वहीं पर अप्रैल 1930 में यह पूरे देश में लागू हो गया था, ठीक है।
तो देखिए, पहले लड़की की आयु जो है वह पंद्रह वर्ष थी और लड़के की आयु थी अठारह वर्ष। लेकिन 1978 में इसमें क्या हुआ, संशोधन हुआ और लड़की की आयु जो है अब 18 वर्ष कर दी गई और लड़के की विवाह की आयु जो है वो 21 वर्ष कर दी गई, ठीक है। तो 18 वर्ष लड़की की और लड़के की 21 वर्ष, ये दोनों याद में रखना है। विधवा विवाह, यानी कि एक जो स्त्री है उसका पति यदि मर जाता है तो उस स्त्री को पहले क्या कर दिया जाता था, सती कर दिया जाता था, यानी कि अपने पति के सबके साथ ही जल जाए। लेकिन कई स्त्रियाँ जो हैं वह ये कार्य नहीं करती थी और पूरा जीवन जो है, आजीवन जो है वो विधवा रहती थी। लेकिन इस पर भी हमारे जो महापुरुष थे उन्होंने कई कार्य किए कि जो बच्ची जो है जिसका बाल विवाह हुआ है वह बचपन में ही विधवा हो गई, अब यह पूरा जीवन जो है वो कैसे अकेले बिताएगी, तो इसके लिए भी विचार किया गया। 1856 ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जो है यह लागू किया गया कि जो भी बच्ची जो कि पहले विधवा हो गई है, जिसका बाल विवाह हुआ था, तो इतना लंबा जो जीवन है वह कैसे निकालेगी, तो उसे विवाह करने की अनुमति अब होगी। ईश्वर चंद्र विद्यासागर के प्रयासों से लॉर्ड डलहौजी द्वारा अधिनियम बनाकर इसे मान्यता दी गई, ठीक है। नेक्स्ट देखें दहेज प्रथा। 1961 में भारत सरकार द्वारा दहेज निरोधक अधिनियम पारित किया गया। तो हमने देखिए अभी तक जो प्रथाएँ देखी हैं वो सभी की सभी जो है वो महिलाओं से ही संबंधित रही हैं, यानी कि पहले से ही महिलाओं के साथ जो है वो एक तरीके से अत्याचार होता था। जहाँ हमने सती प्रथा देखा, ठीक है, उसके बाद हमने विधवा विवाह जो है वह देखा, और उसके बाद देखिए दहेज प्रथा, यानी कि अगर किसी के जो पिता हैं, जो लड़की के पिता हैं, उनके पास जो है वो धन का अभाव है, तो उस लड़की के ऊपर किया जाता था ससुराल वालों की तरफ से अत्याचार। तो वहाँ उनसे जबरन जो है वह दहेज मांगा जाता था, यदि वह नहीं दे पाते थे तो उनके साथ होता था अत्याचार। तो 1961 ईस्वी में भारत सरकार द्वारा दहेज निरोधक अधिनियम पारित किया गया कि यदि ऐसा पाया गया तो उनके लिए कानूनी कार्रवाई की जाएगी, ठीक है। हालाँकि ये बंद भी हुआ है कुछ, लेकिन फिर भी लोग क्या है अपनी इच्छा से ही दहेज देते हैं। वो ये सोचते हैं कि हमारी बेटी जो है वह बहुत अच्छे तरीके से खुशहाल जीवन जो है ससुराल में बिताएगी, तो उसके लिए पहले से ही जो है दहेज जो है वह दे दिया जाए। लेकिन ये चीज़ जो है वह जो कि पहले से अभी भी चली आ रही है और समाज में खुशी-खुशी से दहेज देने वाला दहेज देता है और लेने वाला लेता है। तो इस चीज़ को जो है वह कठोरता से लिया जाना चाहिए। सभी लोगों को इस बारे में सोचना चाहिए कि लेना और देना दोनों ही गलत ही है।
नेक्स्ट देखिए, दास प्रथा। दास यानी कि जो सेवा करते हैं और यदि किसी व्यक्ति से जबरन जो है कार्य करवाया जाए और उसे प्रताड़ित किया जाए तो वो कहलाती है दास प्रथा, यानी कि जबरन उससे उसके शरीर से काम लिया जाए। 1832 ईस्वी में विलियम बेंटिंक ने दास प्रथा पर रोक लगाई थी। आपको ये लाइन जो है वो अच्छे से याद रख लेनी है कि 1832 में विलियम बेंटिंक ने दास प्रथा पर रोक लगाई थी। वहीं राजस्थान में 1832 में ही कोटा और बूंदी में दास प्रथा पर रोक लगाई गई थी कि किसी भी व्यक्ति को जबरन जो है मजदूरी नहीं करवाई जाएगी जब तक कि उसकी स्वयं की इच्छा ना हो। नेक्स्ट देखिए सागड़ी प्रथा, जिसे बंधुआ मजदूर प्रथा भी कहते हैं, ठीक है, बंधुआ मजदूर प्रथा या सागड़ी प्रथा। राजस्थान में 1961 ईस्वी में सागड़ी निवारण अधिनियम पारित किया गया। तो बस यहाँ पर इतना याद रखें कि बंधुआ मजदूर प्रथा जो है इसको हम सागड़ी प्रथा के नाम से भी जानते हैं। तो राजस्थान में 1961 में सागड़ी निवारण अधिनियम पारित किया गया। जो बंधुआ मजदूर प्रथा जो है इनके लिए एक्ट जो है वह पारित किया गया 1961 ईस्वी में। तो हमने जो है राजस्थान की जो प्रथाएं हैं वो हमने देखी कि सती प्रथा जो है जो कि 1822 में बूंदी राज्य में गैर कानूनी घोषित कर दिया गया। राजा राममोहन राय के प्रयासों से सती प्रथा पर रोक लगाई गई लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा अठारह ईस्वी में, ठीक है। फिर हमने देखा कि जो कन्या वध है, यानी कन्याओं को कन्या का जो वध कर दिया जाता था जन्म, जैसे ही उनका जन्म होता था, तो सबसे पहले कोटा राज्य ने और उसके बाद बूंदी राज्य ने इसे कानूनी घोषित किया था, ठीक है। वहीं बाल विवाह के बारे में हमने पढ़ा, छोटी उम्र में ही विवाह हो जाना, तो वह शारदा एक्ट के प्रयासों से उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में पूरे देश में लागू हुआ बाल विवाह निषेध। त्याग प्रथा हमने पढ़ा कि त्याग प्रथा क्या होती है, जिसमें कि राजपूतों में विवाह के अवसर पर जो है भेंट जो है वह अत्यधिक दी जाती है, ठीक है। तो ये प्रथा जो है इसकी भी समाप्ति कर दी गई थी। वहीं विधवा विवाह जो है उसके बारे में पढ़ा, अठारह सौ छप्पन ईस्वी में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम ईश्वरचंद विद्यासागर के प्रयासों से लॉर्ड डलहौजी ने ये अधिनियम पारित किया था, ठीक है। दहेज प्रथा 1961 ईस्वी में दहेज निरोधक अधिनियम आया। दास प्रथा जो है वह 1832 ईस्वी में लॉर्ड विलियम बेंटिंक के प्रयासों से रोक लगी। तो ये सभी जो लाइनें हैं वो आप ध्यान में रखेंगे, एक दो बार वीडियो देखेंगे तो आपको ये सारी चीजें याद हो जाएंगी।